अध्याय पांच अनुपात एवं समानुपात रेश्यो एन प्रोपोर्शन अनुपात रेश्यो हमें अपने द्यानिक जीवन में कई जगों पर तुलना करने की आविश्यक्ता पड़ती है यह तुलना बहुत बार अनुपात लेकर ही स्पष्ठ हो पाती है उधारन के लिए अगर हमें कबड़ी खेलने वाली तीन टीमों A, B और C के वर्ष भर के प्रदर्शनों की तुलना करनी है तब यह हम कैसे कर पाएंगे? इन में से टीम A ने अब तक कुल 5 मैच खेले हैं जिसमें से 3 मैच जीते हैं टीम B ने अब तक 12 मैच खेलकर 5 मैच जीते हैं तथा टीम C ने 18 मैच खेलकर 13 मैच जीते हैं अब यह जानने के लिए कि इन टीमों में किसका प्रदर्शन सबसे अच्छा रहा है इन तीनों के द्वारा जीते हुए मैचों की संख्या तथा खेले हुए कुल मैचों की संख्या के अनुपात के रूप में लिखते हैं टीम A का प्रदर्शन अनुपात में बराबर 3 अनुपात 5 बराबर 3 बटे 5 टीम B का प्रदर्शन अनुपात में बराबर 5 अनुपात 12 बराबर 5 बटे 12 टीम C का प्रदर्शन अनुपात में 13 अनुपात 18 बराबर 13 बटे 18 लेकिन इनके प्रदर्शन के अनुपातों को देख कर यह बता पाना संभव नहीं है कि किसका प्रदर्शन अच्छा है क्योंकि प्रत्यक टीम के द्वारा खेले गए मैचों और जीते हुए मैचों की संख्या अलग-अलग है जिसके कारण इनके हर असमान है अतह हर को समान करने पर टीम A का प्रदर्शन होगा 3,36 बटे 5,36 बराबर 108 बटे 180 टीम B का प्रदर्शन बराबर 5,15 बटे 12,15 बटे 180 टीम C का प्रदर्शन बराबर 13,10 बटे 18,10 बराबर 130 बटे 180 अब हम इन अनुपातों को देखकर यह कह सकते हैं कि टीम C का प्रदर्शन सबसे अच्छा रहा करके देखें प्रश्न एक निमनलिखित में से किस भूखंड का तुलनात्मक शेत्रफल सबसे अधिक है पहला पांच वर्ग मीटर में से पांच वर्ग सेंटीमीटर का दूसरा तीस वर्ग सेंटीमीटर में से तीन वर्ग सेंटीमीटर का तीसरा, 10 वर्ग मीटर में से 9 वर्ग सेंटीमीटर का अनुपात का व्यावारिक उप्योग दिये गए तत्यों के आधार पर जानकारी पता करना अक्सर हम वास्तविक तत्यों के आधार पर कुछ निश्कश निकालते हैं जैसे हमें पता है कि प्रित्वी का संपूर्ण प्रिष्ठिक शेत्रफल लगभग 510 मिलियन वर्ग किलोमीटर है जिसमें लगभग 360 मिलियन वर्ग किलोमीटर जलभाग और लगभग 150 मिलियन वर्ग किलोमीटर थलभाग है अब हम इन तत्यों के आधार पर बता सकते हैं कि प्रित्वी पर जल भाग और थल भाग किस अनुपात में है तथा यह भी कि प्रित्वी का कितना प्रतिशत भाग जल से ढका है और कितना प्रतिशत भाग थल है आईए यह पता करते हैं दिये गए तत्या पहला, प्रित्वी का संपून प्रिष्ठिक शेत्रफल 510 मिलियन वर्ग किलो मिटर दूसरा, प्रित्वी का जल भाग बराबर 360 मिलियन वर्ग किलो मिटर तीसरा, प्रित्वी का थल भाग बराबर 150 मिलियन वर्ग किलो मिटर अ. पृत्वी पर जल भाग वत्थल भाग का अनुपात बराबर 360 अनुपात 150 बराबर 360 बटे 150 हल करने पर मिलेगा 12 बटे 5 या 12 अनुपात 5 अथात पृत्वी पर जल भाग वत्थल भाग का अनुपात 12 अनुपात 5 है बी, प्रित्वी पर जल भाग का कुल प्रित्वी से अनुपात बराबर 360 अनुपात 510 बराबर 360 बटे 510 हल करने पर मिलेगा 12 बटे 17 या 12 अनुपात 17 प्रतिशत में बराबर 360 बटे 510 गुनित 100 प्रतिशत बराबर 70.58 प्रतिशत अब आप इसी तरह पता करें कि संपूर्ण प्रित्वी का कितना प्रतिशत भाग धल है यहां हमने तीन अलग-अलग टीमों के प्रदशन की तुलना की अलग-अलग वर्षों में एक ही टीम के प्रदशन की तुलना भी की जा सकती है आईए इसे एक उधारण से समझते हैं उधारण 1 36 गड़ राज की हौकी टीम का राष्टी स्तर पर खेले गए मैचों में प्रदशन निम्ननुसार है एक वर्ष 2016 में 12 मैच खेलकर 10 मैच जीते दो वर्ष 2015 में 10 मैच खेलकर 7 मैच जीते तीन वर्ष 2014 में 11 मैच खेलकर 8 मैच जीते इन तीन वर्षों में टीम का प्रदशन किस वर्ष सबसे अच्छा रहा कारण सहीद बताईए हल 36 गड़ हौकी टीम की राष्टी स्तर पर खेले गए मैचों में प्रदशन के अधार पर निश्कष निकालने के लिए इन प्रदशनों को अनुपात में लिखते हुए प्रतिशत में बदलते हैं आईए देखते हैं पहला वर्ष 2016 में प्रदशन अनुपात में बराबर दिया है 10 अनुपात 12 अब इसे हम प्रतिशत में ग्याद करेंगे प्रतिशत में निकालने के लिए हम क्या करेंगे 10 अनुपात बार है तो 10 बटा 12 गुणित 100 प्रतिशत इसको हल करने पर हमें प्राप्त होंगा 83.34 प्रतिशत उसी तरह से दूसरा वर्ष दो हजार दो हजार पंद्रा में पंद्रा में प्रदर्शन इसको हम अनुपात में लिखेंगे पहले तो अनुपात में हमारे पास दिया हुआ है 7 अनुपात 10 और इस ही को हम जब हम प्रतिशत में निकालेंगे तो प्रतिशत में निकालने के लिए हम क्या करेंगे इसको अनुपात को बटने में लिखेंगे साद बटा 10 गुडित 100 प्रतिशत इसका मान हमारे पास आएंगा शुन शुन कटने पर 10 से कम 10 दस दहां 70 प्रतिशत उसी तरह से हम तीसरा जो है वर्ष दिया गया है हमारे पास वर्ष 2014 में 14 में 14 में प्रदर्शन ये अनुपात में हम लिखेंगे पहले इसको अनुपात में अनुपात में हमारे पास दिया है 8 अनुपात 11 अब इसे हम पुना प्रतिशत में ग्याद करेंगे प्रतिशत में निकालेंगे तो ये 8 बटा 11 गुणित 100 प्रतिशत बराबर इसको हल करने पर हमें प्राप्त होंगा 72.73 प्रतिशत अब कहीं हम 2016 वर्ष 2016 का हमने प्रतिशत 83.34 प्रतिशत निकाला वर्ष 2015 का 70 प्रतिशत निकाला और वर्ष 2014 का हमने 72.73 प्रतिशत निकाला तो टीम का वर्ष 2016, 2015 एवां 2014 में प्रतिशन क्रमशा 83.34 प्रतिशत 70 प्रतिशत वा 72.73 प्रतिशत है अता हम निकाल सकते हैं कि पिछले दो वर्षों की तुलना में वर्ष 2000 वर्ष 2016 में हाकी हाकी टीम का प्रतिशन का प्रतिशन ज्यादा अच्छा रहां ज्यादा अच्छा रहां क्योंकि वर्ष 2016 में हाकी टीम का प्रतिशन ज्यादा अच्छा रहां क्योंकि वर्ष 2016 में सबसे अधिक 83 प्रतिशत हमारा टीम का प्रतिशन हो रहा है तो यह इस प्रतिशन का हल होगा उधारन 2 महा अगस्त 2016 में महा नदी के जलिस्तर के बढ़ने की औसदर 5 इंच प्रतिघंटा थी जबकि महा सितंबर में यह 3 फिट प्रतिदीवस थी ग्याद कीजिए कि किस महा में जलिस्तर बढ़ने की औसदर अधिक है इसके लिए हम हल देखेंगे हल में सबसे पहले हम महा अगस्त में महा अगस्त महा अगस्त में जलिस्तर बढ़ने की दर बढ़ने की दर ग्याद करने हमें तो दर दिया हुआ है महा अगस्त में जलिस्तर बढ़ने की दर है पाँच इंच प्रती घंट उसी तरह से महा सितंबर में जलिस्तर की बढ़ने का जो दर है जलिस्तर बढ़ने का दर बढ़ने की दर हमारे पास दिया थीन थीन फीट प्रती दीवस दिया हुआ है को तो अब हम सबसे पहले थीन फीट यहा दिया है उपर में हमारे पास अगस्त में तीन 5 इंच दिया हुआ है तो सबसे पहले हम fit को इंच में बदलेंगे तो क्योंकि हम जानते है कि एक fit में 12 इंच होता है तो 12 fit जिगा गुणा 12 इंच लिख लेंगे इंच प्रति 24 गंटा क्योंकि एक दिवस में 24 गंटे होते है तो यह हो गया 36 इंच, 36 इंच बटा, 24 गंटा अब इसको 12 से हम काटेंगे 12 तिया 36 बारा दुनी 24 तो यह हो जाएंगा 3 बटा, 2 तीन इंच बटा, 2 गंटा या 1.5 इंच प्रती गंटा अब पहला जो हमारे पास आया था, महा अगस्त का जलिस्तर बढ़ने का दर 5 इंच प्रती गंटे है और महा सितंबर में जलिस्तर बढ़ने की दर जो है 1.5 इंच प्रती गंटे है तो अर्थात महा अगस्त में जलिस्तर बढ़ने की दर 5 इंच प्रती गंटा है जो महा सितंबर में जलिस्तर बढ़ने की दर से अधीक है तो हम कह सकते कि महा अगस्त में जलिस्तर बढ़ने की दर अधीक है क्योंकि हमने महा अगस्त में जलिस्तर बढ़ने की दर 5 इंच प्रती गंटा दिया है और महा सितंबर में जलिस्तर बढ़ने की दर हमने ग्याद किया 1.5 इंच प्रती गंटा जो की बहुत कम है महा अगस्त से इसलिए हम कह सकते कि महा अगस्त में जलिस्तर बढ़ने का बढ़ने की दर जो है महा सितंबर से अधिक है या इस प्रशन का हल होगा